मेरे प्रिय भाई और बहनों, मृत्यु हम सब के लिए एक दर्दनाक घटना है, एक डरावनी घटना है। विशेष करके जब हमारे प्रियजनों की मृत्यु होती है, माँ की मृत्यु होती है, बाप की मृत्यु होती है, पति की मृत्यु होती है, पत्नी की मृत्यु होती है, बच्चों की मृत्यु होती है, भाई की मृत्यु होती है, रिश्तेदारों की मृत्यु होती है, अपने करीब के मित्र की मृत्यु होती है, तो हमें कितना दुख होता है, कितनी पीड़ा होती है। ये एक सच्चाई है, सबके जीवन की सच्चाई है। हम स्तोत्र 116 उसके वाक्य 15 में पढ़ते हैं, वचन में लिखा हुआ है, अपने भक्तों की मृत्यु से प्रभु को भी दुख होता है। कितना सुंदर वचन है। अपने भक्तों की मृत्यु से प्रभु को भी दुख होता है। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 11 उसके वाक्य 35 में हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु लाजरुस के कब्र के सामने खड़े थे। प्रभु यीशु लाजरुस और उसके दोनों बहनों को बहुत प्यार करते थे। वचन में लिखा हुआ है, प्रभु रो पड़े, प्रभु रो पड़े। प्रभु के अंदर भी दुख हुआ। लेकिन हमारी एक बहुत बड़ी समस्या क्या है, वो यह है कि किसी प्रियजन की मृत्यु का दुख और शोक हम अपने हृदय में बनाए रखते हैं, रखे रहते हैं, महीनों वर्षों रखे रहते हैं, और ये हमारे लिए हानिकारक बन जाता है। शारीरिक रूप से हानिकारक, मानसिक रूप से हानिकारक और आर्थिक रूप से भी और आध्यात्मिक रूप से भी हानिकारक बन जाता है। हम थेसलोनिकियों के पहले पत्र के अध्याय 4 उसके वाक्य 13 और 14 में पढ़ते हैं, संत पौलुस कहते हैं, भाइयों और बहनों, हम चाहते हैं कि मृतकों के विषय में आप लोगों को निश्चित जानकारी हो, कहीं ऐसा ना हो कि आप उन लोगों की तरह शोक मनाएँ जिन्हें कोई आशा नहीं है। देखिए, पौलुस कहते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि आप उन लोगों की तरह शोक मनाएँ जिन्हें कोई आशा नहीं है। हम तो विश्वास करते हैं कि ईसा मर गए और फिर जी उठे। जो ईसा में विश्वास करते हुए मरे, ईश्वर उन्हें उसी तरह ईसा के साथ पुनर्जीवित कर देगा। पौलुस कहते हैं कि हम लोग उन लोगों की तरह जिनको मृत्यु के बाद के बारे में कोई ज्ञान नहीं है, कोई विशेष आशा नहीं है, उनकी तरह शोक ना मनाएँ। मैंने देखा बहुत सारे मसीही और विश्वासी भी अपने हृदय में कई महीनों या वर्षों तक शोक को बनाए रखते हैं।
और वे शोक की आत्मा की शिकार बनते हैं। ऐसे लोगों के लिए कभी-कभी मैं बंधनों से आजादी के लिए प्रार्थना करता हूं, वे स्वतंत्र हो जाते हैं, वे आनंदित हो जाते हैं, क्योंकि कई दिनों तक उन्होंने शोक को अपने अंदर बने रहने दिया, जिसके कारण वे शोक की आत्मा के शिकार बन गए। और ये उनके शारीरिक पतन और आर्थिक पतन और मानसिक पतन का भी कारण बन गया। हमें प्रवक्ता ग्रंथ के अध्याय 38 में पढ़ने को मिलता है, उसके वाक्य 16 से 16 से 20 तक ध्यान से सुनिएगा। वचन में लिखा हुआ है, पुत्र पुत्री मृतक पर आँसू बहाओ और अपने और दुखी होकर विलाप करो, उसका शरीर योग्य रीति से दफनाओ और उसकी कब्र का ध्यान रखो। वचन कहता है मृतक पर आँसू बहाओ, ये अच्छा है। कोई मर जाता है, प्रियजन मर जाता है तो आँसू बहाना, अपने दिल के दुख को प्रकट करना अच्छी बात है। और दुखी होकर विलाप करो। आगे लिखा हुआ है, फूट फूट कर रो और विलाप करो, अपने दर्द को बाहर आने दो। लोगों की निंदा से बचने के लिए एकाध दिन मृतक की योग्यता के अनुसार शोक मनाओ, इसके बाद अपना दुख शांत हो जाने दो। देखिए वचन कहता है मृतक की योग्यता के अनुसार शोक मनाओ और इसके बाद अपना दुख शांत हो जाने दो, क्योंकि शोक मृत्यु का कारण बन सकता है। क्योंकि शोक मृत्यु का कारण बन सकता है और मन का दुख शक्ति घटाता है। शोक विपत्ति में बना रहता है और दरिद्रता का जीवन हृदय के लिए अभिशाप है। अगर हम अपने हृदय में शोक को बनाए रखेंगे तो हम परेशान होते जाएँगे। विलाप करना, रोना अच्छा है, आवश्यक है, लेकिन उसके बाद अपने दुख को शांत करना है। हमारी एक बहुत बड़ी समस्या है कि हम मृतकों को ईश्वर के हाथ में नहीं देते हैं, हम उन्हें पकड़े रहते हैं, हम उनको छोड़ने को तैयार नहीं होते हैं। मृतकों को हमें प्रभु के हाथों में सौंप देना चाहिए। अय्यूब का उदाहरण लीजिए, वचन में लिखा हुआ अय्यूब के ग्रंथ में, जोब के ग्रंथ में, कि जोब के सारे बच्चे दबकर मर गए। संपत्ति गई अलग बात, लेकिन सारे बच्चे दबकर मर गए। वाक्य 21 में आप पढ़ेंगे, अय्यूब अध्याय 1 वाक्य 21 में अय्यूब कहते हैं, ईश्वर ने दिया था, ईश्वर ने वापस लिया, धन्य है ईश्वर का नाम। ईश्वर ने दिया था और ईश्वर ने वापस लिया, धन्य है ईश्वर का नाम। इस दुनिया में कितने लोग ऐसे हैं जो निसंतान हैं, एक संतान के लिए प्रभु के सामने गिड़गिड़ाते हैं। एक एक संतान, एक एक रिश्ता आपको जो दिया गया है वो ईश्वर के द्वारा दिया गया है।
जब ये हमारे जीवन से हट जाते हैं, मिट जाते हैं, तो हमें ईश्वर के हाथों में सौंप देना है अय्यूब की तरह, और कहना है ईश्वर ने दिया था, ईश्वर ने वापस लिया, धन्य है ईश्वर का नाम। हमें प्रज्ञा ग्रंथ में पढ़ने को मिलता है अध्याय तीन उसकी वाक्य एक से पांच तक। वचन में हम पढ़ते हैं, धर्मियों की आत्माएं ईश्वर के हाथ में हैं। धर्मियों की आत्माएं ईश्वर के हाथ में हैं, उन्हें कभी कोई कष्ट नहीं होगा। मूर्ख लोगों को लगा कि वे मर गए हैं, वे उनका संसार से उठ जाना घोर विपत्ति मानते थे। कौन? मूर्ख लोग। और ये समझते थे कि हमारे बीच से चले जाने के बाद उनका सर्वनाश हो गया है, किंतु धर्मियों को शांति का निवास मिला है। किंतु धर्मियों को शांति का निवास मिला है। मनुष्यों को लगा कि विधर्मियों को दंड मिल रहा है, किंतु वे अमरत्व की आशा करते थे। थोड़ा कष्ट सहने के बाद उन्हें महान पुरस्कार दिया जाएगा। जब धर्मी मरते हैं, लोग सोचते हैं कि इसका विनाश हो गया है, लेकिन वचन कहता है इनका विनाश नहीं हुआ है। हम विश्वासियों के लिए, हम मसीहियों के लिए जो प्रभु यीशु के पुनरुत्थान पर विश्वास करते हैं, मृत्यु जीवन का विनाश नहीं है बल्कि जीवन का विकास है। मृत्यु जीवन का विनाश नहीं है बल्कि जीवन का विकास है। मृत्यु के द्वारा हम इस संसार को छोड़कर परलोक में प्रभु के सामने उपस्थित हो जाते हैं। कितनी सुंदर बात है हमारी Hindi भाषा में। मृत्यु के बाद हम कहते हैं लोगों का स्वर्गवास हो गया है, स्वर्गवास हो गया है। कैसे बोलते हैं? हम बोलते हैं चल बसे हैं। बसे कहाँ हैं? स्वर्ग में, प्रभु के सानिध्य में। चल बसे, स्वर्गवास हुआ। एक बार मैं किताब पढ़ रहा था, एक बहुत बड़े प्रचारक का किताब, प्रचारक की किताब। वहां पे उन्होंने लिखा है उनके पिता की मृत्यु के बाद उन्होंने क्या किया। उनके पिता का नाम मान लीजिए लॉरेंस है। आप जानते हैं धनी घरों के सामने उनकी दीवार होती है, उनकी जो उनका गेट होता है और गेट पर नाम लिखा रहता है, पता लिखा रहता है, मिस्टर लॉरेंस, उसके बाद पूरा पता लिखा रहता था। लेकिन उनके पिता की मृत्यु के बाद इस प्रचारक ने क्या किया, इस प्रचारक ने एक दूसरा वहां पर बोर्ड लगा के रखा। वहां पे क्या लिखा हुआ था कि मिस्टर लॉरेंस यहां नहीं है, उन्होंने अपना निवास बदल दिया है। कितनी सुंदर सोच है। ये पक्का विश्वासी या यीशु के पुनरुत्थान पर विश्वास करने वाले की सोच है। मिस्टर लॉरेंस यहां नहीं है, उन्होंने अपना निवास बदल दिया है। चल बसे, स्वर्गवास हो गए।
कई वर्ष पहले जब मेरे पिताजी की मौत हुई, मैं उनके दफन के लिए वहां पहुंच नहीं पाया क्योंकि मैं एक बहुत बड़े कार्यक्रम को चला रहा था। आश्रम वापस आने के बाद उनके आदर में मिस्सा पूजा हुआ था, मिस्सा बलिदान हुआ था और मेरे कई मित्र पुरोहित और अधिकारी लोग भी उपस्थित थे और कुछ लोग सामने उपस्थित थे। मैंने मिस्सा बलिदान के प्रारंभ में यही कहा कि मुझे खुशी है कि स्वर्ग में मेरे लिए एक और मध्यस्थ हैं, वह और कोई नहीं है बल्कि मेरे पिताजी हैं। जब से मैंने प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बारे में वचन सुनाना शुरू किया, इस पर मनन चिंतन करना शुरू किया, इस पर विश्वास करना शुरू किया, मृत्यु के बारे में मेरा नजरिया बदल गया, मेरा दृष्टिकोण बदल गया। इसीलिए किसी की भी मृत्यु हो जाती है तो मुझे धक्का नहीं लगता है, क्योंकि मुझे मालूम है कि वो विश्वासी है, प्रभु के वचनों के अनुसार जीवन जिया है, वो प्रभु की उपस्थिति में है, वो मेरे लिए हानिकारक नहीं होगा, किसी तरह से मेरे लिए दुख का कारण नहीं है। अगर आपके परिजन प्रियजन जो मर गए हैं उन्होंने पापमय जीवन जिया है तो उनके पापों के लिए प्रभु से पश्चाताप करें, माफी मांगें। अगर उन्होंने कोई अपराध किया उस अपराध के लिए माफी मांगें। अगर आपका उनके साथ अच्छा रिश्ता नहीं रहा है तो उनके साथ मेल मिलाप करें और उनकी आत्मा को प्रभु के हाथों में सौंप देना, खुशी से कहना, प्रभु तूने दिया था, मैं तेरे हाथों में उन्हें समर्पित करता हूं। जानते हैं, जब आप ऐसा करेंगे आपके जीवन में प्रभु कृपा पर कृपा बरसाएंगे। हमारे एक मित्र हैं जो बराबर आश्रम आते हैं, अच्छे ख्रिस्त भक्त हैं। उनका एक ही बेटा था, करीब बत्तीस साल की उम्र में उस बेटे की मृत्यु हुई, जबकि वो बराबर यहाँ पे आता था, उसकी किडनियाँ खराब थी, बराबर यहाँ पे आता था, प्रार्थना करता था। अचानक एक दुर्घटना हुई और वो मर गया। मैंने उस भाई और उसकी पत्नी और, और इस मरे मृत लड़के के भाई बहनों को समझाने का प्रयास किया, आपका भाई, आपका बेटा कई दिन तक प्रभु के वचनों को सुनने के लिए आया, प्रभु की उपस्थिति में आया, वो प्रभु की उपस्थिति में है, वो आपके लिए और आपके परिवार के लिए कृपा का माध्यम बनेगा। आप इस बात को मानिए मेरे भाई और बहनों। उसके बेटे के जाने के बाद उसके पिताजी बोलते हैं उनका, उनका धंधा, उनका बिजनेस दुगना हो गया, क्योंकि उन्होंने विश्वास किया कि मेरा बेटा हमारे लिए प्रार्थना कर रहा है।
हमारे सारे परिजनों के पापों की क्षमा के लिए प्रभु से मांगते हुए उनको प्रभु के सामने उपस्थित करना और उनको हमारे और हमारे परिवार के लिए कृपा का माध्यम बनाना हमारा काम है। अगर अपने हृदय में शोक बनाए रखेंगे और उनको प्रभु के हाथ में सौंप देने को तैयार नहीं होंगे तो वो व्यक्ति आपके लिए कृपा का माध्यम नहीं बनेगा। इस चालीसा काल में हम अपने मृत प्रियजनों को याद करेंगे और उनके लिए प्रार्थना करेंगे। जैसा कि मैंने कहा, अगर उन्होंने पापमय जीवन जिया है, अपराध का जीवन जिया है, उसके लिए प्रभु से माफी मांगेंगे, उनको प्रभु के हाथ में सौंप देंगे, आनंद के साथ सौंप देंगे। हो सकता है आपके पिता हों, माँ हो, भाई हो, बहन हो, बेटा हो, बेटी हो, आपके प्रिय मित्र हों, विश्वास के साथ प्रभु के हाथ में सौंप देंगे। एक उपहार स्वरूप यीशु के हाथ में समर्पित करेंगे। प्रभु से प्रार्थना करना कि प्रभु उसे मेरे और सारे संसार के लिए कृपा का माध्यम बनाइए, तेरे सानिध्य में ग्रहण कीजिए। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, इन पवित्र क्षणों के लिए धन्यवाद देते हैं। हम अपने परिवार के सारे प्रियजनों को तेरे हाथ में समर्पित करते हैं जो हमसे विदा ले चुके हैं। हम उनकी आत्माओं को तेरे हाथ में समर्पित करते हुए प्रार्थना करते हैं कि उनके सारे पापों को क्षमा करना, सारे अपराधों को क्षमा करना और उनको तेरे अनंत प्रकाश में आने के लिए कृपा देना। वे हमारे लिए माध्यम बने, कृपा के, अनुग्रह के माध्यम बने। आमीन।